दोस्तों नमस्कार, आपके घर में हो महालक्ष्मी का प्रवेश। मैं हूं देवेश। दोस्तों रोजाना सुबह सात बजे हम आपकी सेवा में छह महत्वपूर्ण खबरों का मजेदार एनालिसिस लेकर आते हैं, इसलिए आप हमारे चैनल आत्मनिर्भर इन्वेस्टर को सब्सक्राइब कर लीजिएगा अभी के अभी। अब दोस्तों आप देख लीजिए Modi साहब के जो आठ नौ साल हैं उसकी तपस्या का परिणाम आपके सामने है। जो बिजनेस एनवायरनमेंट की रिपोर्ट आती है भाई साहब, दुनिया भर की जो सत्रह देश हैं, टॉप सत्रह देश हैं, उनका एनालिसिस किया गया और पता लगाया गया कि सबसे बढ़िया बिजनेस एनवायरनमेंट कहाँ पे है। वातावरण सबसे अच्छा पाया गया सिंगापुर में। तो सवाल उठता है भारत कहाँ पे है? तो 2018 से 2023 के बीच में भारत की रैंकिंग थी चौदह और ये रैंकिंग बढ़ के अब हो गई है टॉप टेन में भारत आ गया भाई साहब। तो भारत की जो रैंकिंग में सुधार हुआ है वो सबसे ज्यादा सुधार हुआ है। और ध्यान दीजिए चीन की जो रैंकिंग है वो गिर गई है। भारत की रैंकिंग इसलिए सुधरी है क्योंकि एक तो भारत युवाओं का देश है, दूसरा भारत में पॉलिसी रिफॉर्म्स किए हैं Modi सरकार ने, राजनीतिक स्थायित्व है, लोगों को जो है दिक्कत नहीं है, भविष्य को लेकर चिंता नहीं है, इसलिए भारत की जो है रैंकिंग बढ़ी है। सप्लाई चेन रीओरिएंटेशन हो रहा है, दुनिया भर से कंपनियां भारत आ रही हैं, वही दिख रहा है इस रैंकिंग इंप्रूवमेंट में। और ये जो रैंकिंग बढ़ी है इससे भारत में आने वाला जो निवेश है वो और बढ़ता चला जाएगा। बहुत अच्छा घटनाक्रम है ये। अब दोस्तों आप देख लीजिए ये IMF की रिपोर्ट है और ये पहली बार हो रहा है इतिहास में। आप सामने देखिए कि भैया जी जो जी सेवन देशों का इकोनॉमिक कंट्रीब्यूशन है उसकी तुलना में जो भैया जी ब्रिक्स देशों का कंट्रीब्यूशन है ग्रोथ की दृष्टिकोण से वो ज्यादा हो रहा है। हम आगे निकल रहे हैं, ब्रिक्स देश जो है दुनिया को आगे बढ़ाने में ज्यादा योगदान दे रहे हैं। कारण क्या है? कारण यही है भैया कि जी सेवन देश को पर्यावरण की सुरक्षा करनी है भैया, परमाणु बिजली से इनको बुराई लगती है भाई साहब, विकास कार्य नहीं करना है इनको, दूसरे के देशों में टांग अड़ानी है, दूसरे देश आगे बढ़ रहे हैं उनको रोकना है, तो दूसरे तो रुकेंगे नहीं, खुद की ग्रोथ गिरती चली जा रही है आपके सामने है। दुनिया के विकास में अगले पांच सालों में जो सबसे ज्यादा योगदान देंगे वो है चीन नंबर एक पे, और उसके बाद आता है India. भाई साहब देखो चीन नंबर एक पे इसलिए है क्योंकि चीन का बेस बड़ा है, बड़ा देश है, इकोनॉमी बड़ी है, लेकिन रफ्तार तो हमारी सबसे ज्यादा है, वो तो आपको पता है। लेकिन बड़ा पॉइंट यहाँ पर यही है कि पहली बार ऐसा हो रहा है कि जी सेवन देश पिछड़ रहे हैं, इनका फुल स्टॉप लग रहा है भविष्य पे। सुधर जाओ भैया, अपने जो है लक्षण सुधार लो, नहीं तो तुम गिरते ही चले जाओगे गड्ढे में, कोई नहीं बचा सकता भाई साहब। अब दोस्तों आप इन यूएन को देख लीजिए, जब अमेरिका अफगानिस्तान छोड़ के भगा था तब यूएन बड़ी पैरवी कर रहा था कि अफगानिस्तान के हितों की सुरक्षा कर लो, अफगानिस्तान को पैसा दे दो, अफगानिस्तान को खाना दे दो, सब दे दो, लेकिन जो है अफगानिस्तान ने आपसे ही सब कुछ छीन लिया है। अगले मई महीने में यूएन भी भाग रहा है अफगानिस्तान को छोड़ के, क्योंकि भैया महिलाओं को काम करने नहीं दिया जा रहा है। यूएन मिशन में तक महिलाओं को काम करने की आजादी नहीं है। उन्होंने निर्णय पहले ले लिया। अब जे यूएन वाले भैया जी, जे जो है सांप निकल गया, लकीर पीट रहे हैं, तालिबान से मिन्नतें कर रहे हैं कि भैया अलाउ कर दो, अलाउ कर दो, वो तो अलाउ करेंगे नहीं। और बिना महिलाओं के योगदान के जे काम करेंगे तो किस मुंह से करेंगे अफगानिस्तान में, इसलिए ना भागना पड़ रहा है। निकल लो भैया तुम पतली गली से, अपने पाप कर्मों का हिसाब किताब आपको यही देना पड़ेगा भाई साहब। और पाल लो तालिबानियों को, अफगानिस्तान को, पाकिस्तान को। इसी बीच भाई साहब देख लीजिए, ऑस्ट्रेलिया ने कई राज्यों पर तो सीधा वीजा बैन लगाया है भाई साहब। उदाहरण स्वरूप आपका गुजरात है, पंजाब है, हरियाणा है भाई साहब, वहां से जो बच्चे हैं भैया जी वो फॉर्जरी कर रहे हैं, ये कहना है उनका। उनकी डिग्री में दम नहीं है और वो पढ़ने के लिए नहीं जाते। और इन राज्यों से बच्चे जो है पढ़ने के लिए नहीं जाते, एजुकेशन के लिए नहीं जाते, काम के लिए जाते हैं, रहने के लिए जाते हैं ऑस्ट्रेलिया। तो भैया आप बैन जड़ दिया। कुछ यूनिवर्सिटीज ने तो बैन ठोका है, तो कुछ ने कहा है कि साहब इन राज्यों से अगर एप्लीकेशन आएगी तो हम जो है बहुत ढंग से जांच पड़ताल करेंगे और बहुत कम लोगों को परमिशन देंगे। तो ये जो दूसरी अप्रोच है वो ज्यादा बेहतर प्रतीत होती है। आप राज्यों पर बैन मत लगाइए, इन राज्यों में भी होनहार बच्चे हो सकते हैं, योग्य बच्चे हो सकते हैं, उनको आने का मौका दीजिए। आउटराइट बैन लगाना, और यदि ये बैन नहीं हटाते हैं तो भाई साहब भारत सरकार ने इनसे बातचीत करना चाहिए। भाई साहब ऐसे नहीं चलेगा कि आप पूरे के पूरे राज्यों पर प्रतिबंध लगा दो, ये गलत बात है भाई साहब। फ्रॉड होते हैं भाई साहब, माना कि फ्रॉड होते हैं, लेकिन ऐसा नहीं कि पूरा राज्य फ्रॉड हो गया ना, ये गलत बात है। इसी बीच भाई साहब आपको पता है कि साहब एलएसी पर सीज फायर चल रहा है, शांति है, तो भारत उसका लाभ उठा रहा है। आप स्वयं देख लीजिए, बिल्कुल एलएसी पर ही टूरिस्ट डेस्टिनेशन बनाए जा रहे हैं, लोगों को वहां पर ले जाया जा रहा है कि भैया जी देख लो, यही वो जगह है जिसकी सुरक्षा के लिए भारतीय सेनानियों ने वीर गति प्राप्त की थी, बलिदान दिया था। आम जनता को जाने का मौका मिलना चाहिए। आज से नहीं डिस्कस कर रहा, अपन पहले भी चर्चा कर चुके हैं कि इन एरियाज को छुपाए रखने में कोई फायदा नहीं है। यहाँ जनता जाए, इकोनॉमी बढ़ेगी, कमर्शियल एक्टिविटी बढ़ेगी, साथ में लोगों का अपनी जमीन से जुड़ाव बढ़ेगा। सिर्फ वो वहां पर चले जाएं यही काफी है। अब दोस्तों आप देख लीजिए हथियारों की रेस किस लेवल तक पहुंच गई है। अभी तक क्या होता था कि मान लो जो बैलिस्टिक मिसाइल दुश्मन ने छोड़ी है तो उसको इंटरसेप्ट किया जाता था। कब? जब वो धरती के वातावरण में, एटमॉस्फेयर में एंटर करती थी, तब जो है उसको शूट डाउन किया जाता था। जो नॉर्मल बैलिस्टिक मिसाइल जो भारत ने बनाई है वो ऐसी हैं। लेकिन भैया जी अब अमेरिका ने और फिर चीन ने डेवलप कर ली है कि भैया जब अंतरिक्ष में, स्पेस में ही जब वॉर हेड रहेगा बीच रास्ते में मिड कोर्स में रहेगा, तभी जो है उसको ट्रैक करके हिट कर दिया जाए। तो इससे क्या होगा, एक तो समय बहुत ज्यादा मिल गया, क्योंकि यहाँ अगर आप इंटरसेप्ट करते हो तो समय कम मिलेगा। अगर आपका जो निशाना चूक गया तो भैया आप समय ही नहीं है, लेकिन यहाँ पे जो है समय बहुत ज्यादा मिल जाएगा। पहले आप यहीं टारगेट कर लो, यहाँ अगर बच जाए तो कहीं यहाँ तो आप टारगेट कर ही सकते हो। दूसरा क्या है, यहाँ पर ये जो वॉरहेड है वो फ्री रहता है, उसमें क्या रहता है, उसको उसमें जितनी उसमें उसमें ताकत लगा के उसको ऊपर तो भेज दिया, लेकिन यहाँ वो फ्रीली मूव करता है और फिर गुरुत्वाकर्षण ग्रेविटेशनल फोर्स के अंतर्गत वो नीचे गिरता है। तो यहाँ जब वो फ्रीली मूव कर रहा है, उसके पीछे पावरफुल फोर्स नहीं है, तब जो है उसको मार गिराना आसान है, वो अपना रास्ता भी नहीं बदल पाएगा। तो चीन ने इस तरह की मिसाइल्स बना ली हैं, डिफेंस सिस्टम बना लिया है, जाहिर है ये बेहतर है भैया। भारत ने भी ये करना चाहिए, नेक काम है, देरी नहीं करना चाहिए। चीन भैया जी ये चीज क्यों डेवलप कर रहा है भैया, शांति के लिए तो कर नहीं रहे हैं वो। वो तो भैया अपने परमाणु हथियारों की संख्या भी बढ़ा रहे हैं रूस की मदद से, 700-800 परमाणु हथियार करने की जुगाड़ है उनकी। तो भैया जी ये युद्ध के लिए तैयारी कर रहे हैं, बात साफ है। इसलिए भैया जी समय से पहले हमारे पास भी ये mid course anti missile defence system होना चाहिए भाई साहब। अब दोस्तों आप में से जो शेयर मार्केट में शुरुआत कर रहे हैं वो फोकस कीजिए आत्मनिर्भर इन्वेस्टर कोर्स में, क्योंकि यहाँ पर हमने पढ़ाई है टेक्निकल एनालिसिस और फंडामेंटल एनालिसिस की दो कलाएं, इन्हें सीखने में समय लगेगा। तो हम आपसे सिर्फ यही कहेंगे कि TV, YouTube, Telegram, Instagram, Facebook पर जो हीरो हीरोइन हैं, खिलाड़ी हैं, इन्फ्लुएंसर्स हैं, उन सबको आपने समय दे देकर अमीर बना दिया ना, सब अमीर बन गए आपके समय के दम पे। तो भैया अपना समय अपने आप को दे दो, थोड़ा सा सीख लीजिए, समझ लीजिए, फिर आप अमीर बनेंगे, क्योंकि आप अपना समय अपने आप को दे रहे हैं। समय दीजिए आत्मनिर्भर इन्वेस्टर कोर्स के माध्यम से। साथ में भाई साहब शेयर मार्केट में जब गिरावट आती है तब भी पैसा बनता है, मार्केट वहीं का वहीं रहता है तब भी पैसा बनता है। आचार्य चाणक्य की हेजिंग स्ट्रेटजी के माध्यम से, जिसे हमने पढ़ाई है आत्मनिर्भर फ्यूचर्स एंड आत्मनिर्भर ऑप्शन कोर्स के माध्यम से। जो भी कोर्स आपको ज्वाइन करना है इसी video के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दी गई है, उस पर क्लिक करके ज्वाइन कर लीजिएगा। video देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। जय श्री राम।